हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो मैं आप सबके सामने नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ, जैसे इससे पहले वाली वीडियो में मैंने जो आपकी फर्स्ट बुक है, है ना, जो physics की फर्स्ट बुक है उसके numericals आपको दिए थे। दस क्वेश्चन तो मैंने दिए थे आपको, ठीक है, उनके सॉल्यूशन नहीं दिए थे। और वो दस क्वेश्चन के अलावा मैंने आपको टॉपिक भी बता दिए फर्स्ट बुक के कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, ठीक है, numericals के लिए आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और डेरिवेशन के लिए आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है। उसकी वीडियो मैंने आपको, उसकी वीडियो मैंने पहले ही बनाई थी और दस क्वेश्चन की वीडियो कल बनाई थी, ठीक है। तो वो सब मैंने आपको बना रखी है, बहुत से बच्चे उसके बारे में पूछ रहे हैं, आप playlists में जाके देख सकते हैं, ठीक है, या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाली कल मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसके डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे लिंक डाल दिए हैं, ठीक है। तो आप सब वहाँ पे जाके देख, देख सकते हो कि मैंने फर्स्ट बुक के इंपॉर्टेंट डेरिवेशन और इंपॉर्टेंट numericals के ऊपर वीडियो बना रखी है, ठीक है। बहुत से बच्चों को नहीं मिल रही है तो आप playlists में जाके जहाँ पे physics होगा उसके अंदर जाके आपको सब चीज़ मिल जाएगा, ठीक है। बहुत से बच्चे क्या पूछ रहे हैं, जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन मैंने कल बताए थे, ठीक है, उनके आंसर, तो वो भी उस उनके ऊपर भी वीडियो, बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको वीडियोस में मिल जाएँगे। जैसे वेव ऑप्टिक्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो वेव ऑप्टिक्स वाली जो मैंने वीडियो बना रखी है उसके अंदर मिल जाएँगे, रे ऑप्टिक्स के अंदर मिल जाएँगे आपको, सेमीकंडक्टर वाली तीन वीडियोस मैंने बना रखी है, ठीक है। तो आप सबको वहाँ पे मिल जाएगा, आप एक बार वहाँ पे जाके playlists में जाके देख लो, ठीक है। बाकी इस वीडियो में मैं जो आपको सेकेंड बुक के जो numericals हैं, इंपॉर्टेंट numericals जो हैं कौन-कौन से आ सकते हैं वो इस वीडियो में बताऊंगा। अब इस वीडियो में क्या है, ये सारा इंग्लिश में होगा, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों को किस तरीके से इसमें पढ़ना है मैं आपको क्वेश्चन हिंदी में समझा दूंगा, बाकी numerical आपको क्या है जो सॉल्यूशन होगा वो तो आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो हिंदी में मैं आपको क्वेश्चन समझा दूंगा क्वेश्चन क्या है, बाकी आप जो जब इसका सॉल्यूशन करोगे तो यहाँ से आपको सॉल्यूशन में मिल जाएगा, यानी इस वीडियो में क्वेश्चन के साथ आपको सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं होगी। कल वाली वीडियो में मैंने सॉल्यूशन नहीं दिए थे क्योंकि बहुत से बच्चे क्या होते हैं केवल उनको numerical मतलब टॉपिक चाहिए होते हैं कि इस किस इस टॉपिक पे कौन सा कैसे numerical आता है, तो टॉपिक ही मेन होता है, बाकी numerical तो आपकी बुक में भी होंगे, है ना। सेम टू सेम ऐसा numerical जरूरी नहीं ऐसा ही आएगा, वैल्यू चेंज आएगी, ठीक है। आपको भाई टॉपिक पता होना चाहिए। और वैसे कि अब बहुत से बच्चे क्या है सॉल्यूशन भी मांग रहे थे, तो इस, इसलिए मैंने इस वीडियो में सॉल्यूशन भी दिए हैं आपको, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत नहीं होगी, फिर ढूंढने में आपको टाइम नहीं लगेगा। तो और जो कल वीडियो बनाई थी उसके भी सॉल्यूशन कोशिश करूंगा, उसके भी सॉल्यूशन आपको दे दूं जल्दी से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक लेंस मेकर फॉर्मूला हमने पढ़ा था। लेंस मेकर फॉर्मूले में ये फॉर्मूला आपने देखा होगा कि एक फॉर्मूला हमने पढ़ा था वन अपॉन एफ, है ना, जो प्रूव किया था n minus one One upon R one minus R two, ठीक है। ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले पे एक numerical आता है आपका, ठीक है, इस फॉर्मूले में एक numerical आता है, ठीक। अब यहाँ पे जो फॉर्मूले में मैंने आपको एन लिखा ना, one upon F equal to N minus one, ठीक। अब ब्रैकेट में one upon R one minus one upon R two, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे एन ना, वैसे ये एन यहाँ पे होता क्या है, जैसे ये टू वन लिखते हैं हम इसको, ठीक है, यानी इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन एन टू या N two upon N one भी लिख सकते हैं, ठीक है, यानी मीडियम ये एन टू हो गया मीडियम टू और एन वन हो गया मीडियम वन, तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसको, ये ध्यान देना, ठीक है। अब यहाँ पे मान लो क्वेश्चन में कैसा आ गया, गिलास का आ गया, गिलास का एयर के रिस्पेक्ट में, तो टू की जगह आप जी लिख दोगे और एयर वन की जगह ए लिख दोगे, तो ये एन जी ए बन गया, ठीक है। जैसे मान लो कोई गिलास है आपका, ठीक है, और आपने इसको कहाँ रखा हुआ है, एयर में रखा हुआ, कहाँ रखा हुआ, एयर में, ठीक। और ये क्या आपका ग्लास, कोई बोलेगा ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो एयर के रिस्पेक्ट में, तो इसको कैसे लिखोगे आप, एन जी ए लिख दोगे, ठीक है, यानी N G upon N A लिखोगे इसे, ठीक है, ग्लास का एयर के रिस्पेक्ट में, ठीक। तो यही मैं आपको बताने वाला बताने वाला था। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि एन जी एल, यानी यहाँ पे जो ग्लास होगा ना उसको किसी लिक्विड में रखा हुआ होगा, ठीक है। और तो अगर हम यहाँ पे ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालेंगे किसके, लिक्विड के रिस्पेक्ट में। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हिंदी में क्या बोलते हैं, अपवर्तनांक, क्या बोलते हैं, अपवर्तनांक, ठीक है। अगर हम ग्लास का अपवर्तनांक निकाल रहे हैं किसके, द्रव के, लिक्विड यानी द्रव के, द्रव में, तो इसको कैसे लिखेंगे, N G upon N L, ठीक है। तो ये थोड़ा बेसिक था, इसके ऊपर numerical कैसा आएगा देखो। अब यहाँ पे देखो पहला क्वेश्चन जो है ना आपका डबल कॉन्वेक्स लेंस है आपका, जिसकी है ना डबल कॉन्वेक्स लेंस किसको बोलते हैं, जैसे ये है, ठीक है, यानी दो सतहें होती हैं जिसकी दो सरफेस, एक ये और एक है, ठीक है, तो इसको डबल कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं। जब भी ऐसा होगा ना इसका मतलब है लेंस मेकर फॉर्मूला ही होगा आपका, ठीक है। जिसकी रेडिया यानी त्रिज्या, रेडियस जो दे रखी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो आपको पता है एक आर वन होता है, दो रेडियस होती है इसके फॉर्मूले में, ठीक है। तो यहाँ पे आर वन जो होगा वो इधर की तरफ होगा, है ना, तो इसलिए उसको लेंगे हम पॉजिटिव में, और जो are to होगा वो इधर की साइड होगा तो उसको लेंगे हम नेगेटिव में, ठीक। अभी मैं इस क्वेश्चन में बता दूँगा, इसमें थोड़ा सा मतलब सॉल्यूशन में थोड़ा सा गड़बड़ है तो उसको मैं सही करवा दूँगा। तो यहाँ पे रेडियस होंगी ना आर वन और are to, ठीक है, तो वो आपको पता है ट्वेंटी है यहाँ पे, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास यानी ग्लास का अपवर्तनांक एन जी, उसकी वैल्यू है कितनी, वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो सिंपल एन जी देखा दे रखा है तो इसका मतलब किसके रिस्पेक्ट में होगा, एयर के, तो इसको ऐसे लिख लेंगे हम, ठीक है, एयर इसके आगे लगा देते हैं। आपको फोकल लेंथ यानी फोकस दूरी निकालनी है of the lens in air, air में निकालनी है, ठीक है।
And when immerse in carbon disulphide, यानी जब सी एच टू यानी किसी लिक्विड में, सी कार्बन डाइसल्फाइड क्या एक लिक्विड है, तो जब हम इसको लिक्विड के अंदर डालेंगे ना तब आपको इसकी फोकस निकालनी है, यानी दो बार करना है आपको, एक बार एयर में और एक बार कार्बन डाइसल्फाइड में, जब आपका कार्बन डाइसल्फाइड एक लिक्विड यानी द्रव होगा, ठीक है। तो अब जैसे हम ये फॉर्मूला लगाएंगे लेंस मेकर फॉर्मूला, ठीक, तो यहाँ पे एफ आपको निकालना है। अब पहले आपको निकालना है किसमें, एयर में, वायु में। तो यहाँ पे आर वन और are to की वैल्यू रखोगे कितनी है, ट्वेंटी। अब यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे क्या गड़बड़ है, यहाँ पे ये माइनस नहीं आएगा, ठीक है। आर वन को लिखोगे प्लस में, आर वन लिखोगे प्लस ट्वेंटी और are to लिखोगे कितना, माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पे जब माइनस आएगा माइनस ट्वेंटी, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये बस यहाँ पे चेंज कर लेना आप लोग, इन्होंने क्या करा है, आर वन को माइनस ले लिया, ठीक है, तो ये आप सही कर लेना। आर वन माइनस में नहीं होगा, are to minus में होगा और माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे प्लस का साइन आया है ना। यहाँ पे देखो माइनस नहीं लगा रखा ना, तो यहाँ पे क्या होगा, प्लस का साइन आएगा आपका, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये माइनस ट्वेंटी और ये माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यहाँ पे पूरा यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है, और प्लस होने पे ये आएगा आपका। मेन होगा यहाँ पे इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू कितनी क्या रखूँ, तो जैसे मैंने अभी आपको बताया था, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है गिलास का एयर के रिस्पेक्ट में, ठीक है, एन जी ए, तो इसकी वैल्यू सीधा आपको दे रखा है वन पॉइंट फाइव। उसने क्वेश्चन में ऐसा नहीं बोला है, उसने क्या क्वेश्चन में क्या बोला है, गिलास का दे रखा है, एन जी दे रखा था मैं, ठीक है, मगर हमें एयर में निकालना है तो एयर इसके आगे लगा देंगे, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं N G upon N A, ठीक है। तो एन जी की वैल्यू दे रखी वन पॉइंट फाइव और एन ए की वैल्यू होती है वन, तो वन पॉइंट फाइव ही बचेगा आपका। तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। तो यहाँ पे N two one, N two one का मतलब क्या है, एन जी ए, ठीक है। तो इसका वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, वैल्यू यहाँ पे रखनी है आपको, ठीक है। इसको, इसको प्लस कर देना और यहाँ पे माइनस लगाओगे इस वाले में तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्लस में आपका आंसर आ जाएगा। बाकी इसमें सॉल्यूशन तो आप इसका कर ही सकते हो, ठीक है। इसको क-, यहाँ पे आप सॉल्व करोगे तो एफ की वैल्यू ही आ जाएगी आपकी, ठीक है, ईजी है। सॉल्यूशन देखो, मैं आपको सॉल्यूशन नहीं बताऊंगा कि कैसे कैसे करना है, मैं आपको वैल्यू बता देता हूँ कैसे कैसे आपको रखनी है, एफ की वैल्यू निकालनी है, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू कैसे रखनी है आपको, ठीक है। अब सेकंड के पार्ट में क्या है, अब उसने बोला कि अब इसको जो ग्लैंस है आपको उसको एयर में नहीं रखना, अब आपको उसको लिक्विड में रखना है, किसमें, कार्बन डाइसल्फाइड में, ठीक है। और जो ये लिक्विड है ना, जो लिक्विड है एन एल लिख लेंगे इसको, इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है यानी अपवर्तनांक है वो दे दिया उसने कितना, वन पॉइंट सिक्स थ्री, कितना वन पॉइंट सिक्स थ्री क्वेश्चन में दे रखा था, ठीक है। एन एल की वैल्यू दे दी, ठीक। और गिलास का भी दे रखा था आपको स्टार्टिंग में, एन जी की वैल्यू कितनी दे रखी थी, वन पॉइंट फाइव, कितनी देर की थी? 1.5। अब आपको निकालना क्या है, आपको तो यहाँ पे जो वैल्यू रखनी है ना, यहाँ पे वैल्यू रखनी है गिलास का लिक्विड के रिस्पेक्ट में, ठीक है। मगर ये तो एन जी है, है ना, क्या है एन जी, तो इसको कैसे निकाल सकते हैं हम, इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ N G upon N L, N G upon N L. तो इसका मतलब मेरे को इन दोनों को डिवाइड करना पड़ेगा। अगर मेरे को यहाँ पे एल एन जी की वैल्यू निकालनी है तो कैसे लिखूंगा इसको, N G upon N L लिखूंगा, और एन जी की वैल्यू कितनी है 1.5 और एन एल की वैल्यू कितनी है 1.63, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पे वैल्यू पुट करोगे, है ना, इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू पुट करोगे, और यहाँ पे आर वन, यहाँ पे फिर से इन्होंने माइनस लेकर ये प्लस में होगा और are to जो होगा माइनस में होगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो जब आप इसको यहाँ पे सॉल्व करोगे, ठीक है, बाकी आप यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेना, तो सॉल्व करोगे तो इस तरीके से यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, सॉल्व करने पे इसका आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। एफ की वैल्यू आपको निकालनी है, बाकी सॉल्यूशन आप खुद से कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ है, मैं हिंदी मीडियम वालों को क्वेश्चन हिंदी में समझा रहा हूँ, ठीक है। बाकी जो ये सॉल्यूशन होगा वो आपका सेम ही रहेगा आपका, हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से एफ की वैल्यू आ जाएगी, आया समझ में। अब ये चेक कर लेना, जब आप सॉल्यूशन करोगे ना तो यहाँ पे माइनस में आ रहा है प्लस में आ रहा है, वो आप चेक कर लेना, ठीक है। बाकी मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे करना है, क्योंकि अब इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको इसको करेक्ट करके दिखाऊं, ठीक है। मतलब मैंने समझा दिया आपको, बाकी आप सॉल्यूशन खुद से कर लेना। नेक्स्ट है आपका कि क्या है, एक रेडियस है, है ना। ये वाला क्वेश्चन आप खुद करोगे। इस क्वेश्चन में क्या करना है आपको, ये एन की वैल्यू निकालनी है यहाँ से, ठीक है। एन की वैल्यू निकालनी है और आर वन are to की वैल्यू बोली है उसने कि ये कितनी है, फोकल लेंथ के बराबर है, यानी आर वन की जगह भी आपको एफ रखना है और are to की जगह भी एफ रखना है, तो इसको माइनस एफ रख दोगे, ठीक है। तो एफ और माइनस एफ, तो ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, इस वाले में सही कर रखा है, ठीक है। तो ये आपका आंसर यहाँ पे एन की वैल्यू इतनी आ जाएगी। इसको सॉल्व कर लेना, क्वेश्चन को भी पढ़ लेना आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन मैंने आपको देख समझा दिया है, ठीक है। क्या है, हिंदी मीडियम वालों को समझा देता हूँ कि आपका क्या एक लेंस है, ठीक है, और इसकी जो रेडियस है कि दोनों आर वन और are to वो किसके बराबर है, इसकी फोकल लेंथ यानी फोकस दूरी के बराबर है, ठीक है। तो वहाँ से आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, इसका ग्लास का एन निकालना है आपको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था आपका। अगला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इस फॉर्मूले में बनता है। अब ये फॉर्मूला कहाँ से आया आपका, इसकी मैंने डेरिवेशन भी आपको बनाई करवाई है कि जब आप दो लेंस को आपस में इस तरीके से, है ना, रखते हो कांटेक्ट पे, तो इनकी दोनों की फोकस दूरी, जो फोकल लेंथ होती है वो ऐड हो जाती है, और जो ऐड होने पर फॉर्मूला बनता है वो ये फॉर्मूला बनता है, ठीक है। कल भी मैंने ये डेरिवेशन करने के लिए दी थी आपको, ठीक है, और एक numerical भी मैंने उसमें आपको बताया था कि इसका एक numerical आपको करना है, ठीक है। तो वही उसी फॉर्मूले पे एक numerical लेके आया हूँ मैं, ठीक है, कि टू थिन लेंस है आपके, वो मैंने आपको बताए थे इस तरीके से, ठीक, दो थिन लेंस है और जिनकी फोकल लेंथ कितनी है, 25 सेंटीमीटर है, कितनी है, 25 सेंटीमीटर है, और उनको कॉन्टैक्ट में ना चिपका के रखा हुआ है इस तरीके से, ठीक है। दी ऑब्जेक्ट इज प्लेस, और ऑब्जेक्ट को कितनी दूरी पर रखा हुआ है यहाँ से, मान लो ये ऑब्जेक्ट आपका, ठीक है, तो इसको रखा हुआ है 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, कितना में, 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस में लेंस है। Find the distance between object and image, जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनेगा, मतलब जो यहाँ पे इमेज बनेगी, ठीक है, सपोज इसकी इमेज कहीं पे भी बन रही है आपको, मान लो इधर ही बन रही है ना, यहाँ पे बन रही है, तो यहाँ से पूरे इस तक, यहाँ तक की दूरी निकालनी है आपको, जहाँ पे भी इमेज बनेगी इसकी, ठीक है, तो टोटल डिस्टेंस निकालनी है आपको, ठीक। अब आपको जो एक बार दोनों लेने हैं कॉन्वेक्स, ठीक है, और, और एक बार लेने हैं दोनों कॉनकेव, क्या लेने हैं, कॉनकेव, ठीक है, यानी एक बार लेने हैं दोनों उत्तल और एक बार लेने हैं दोनों अवतल, ठीक है, हिंदी में। तो सिंपल है, मेन जो क्वेश्चन है ना आपका, ये निकाल, मैंने मेन है ये एफ फोकल लेंथ निकालने के लिए, ठीक है। तो देखो आपको निकालना है, डिस्टेंस निकालनी है, ठीक है, क्या निकालनी है, डिस्टेंस। तो डिस्टेंस निकालने के लिए आपको पहले देखो, अब देखो क्या है, यू तो आपके पास है, तो आपको वी निकालना पड़ेगा, है ना, तभी तो आप क्या करोगे, यू और वी को जब प्लस करोगे तभी तो उनके बीच की डिस्टेंस आएगी। जैसे मान लो ये दो लेंस है, है ना, अब यू तो आपको देर का यहाँ से कितना, 15, ठीक। अगर आपने वी भी निकाल लिया, मान लो इमेज बन रही है यहाँ पे, तो ये वी भी निकाल लिया, तो यू और वी को जब प्लस करोगे तभी तो इनके बीच की डिस्टेंस आएगी, दोनों के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। तो उसको कैसे करोगे, तो उसके लिए पहले आपको एफ निकालना पड़ेगा। और एफ कैसे निकालोगे, पहले लेंगे हम कॉन्वेक्स, है ना, दोनों की फोकस क्या में आएगी, प्लस में लेंगे हम, ठीक है। यू हमेशा आपका माइनस में ही होता है, तो यहाँ पे आपको पता है जब दो लाइन, दो लाइन्स को इस तरीके से रखा होता है तो इनकी अगर हमें फोकल निकाल, फोकल लेंथ निकालनी है तो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों एफ वन और एफ टू को रख दोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से एफ की वैल्यू आ जाएगी आपकी ये 12.5। अब आपको एफ मिल गया, ठीक है, 12.5, यू आपके पास है, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या निकाल लो, इस फॉर्मूले से वी निकाल लो। ये लेंस का फॉर्मूला आपने टेंथ में ही पढ़ा होगा, one upon F equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। तो यहाँ से आप वी निकाल लेना इस फॉर्मूले से। जैसे आप यहाँ पे फॉर्मूले में वैल्यू रखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे वी की वैल्यू आ जाएगी आपकी कितनी, 75 सेंटीमीटर आ गई, ठीक है। अब आपको टोटल डिस्टेंस निकालनी थी तो दोनों v प्लस यू दोनों को जोड़ दो, ठीक है। अब V की वैल्यू कितनी है? 75, यू की वैल्यू कितनी थी? 15, तो दोनों को ऐड कर दिया तो कितना बन गया है? 90 आ गया डिस्टेंस, ठीक है। अब ऐसे मत बोलना यू की वैल्यू तो माइनस पंद्रह थी, तो डिस्टेंस हमें हमारी कभी माइनस में नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस हटा देंगे, वो केवल माइनस ये शो करता है कि वो उसकी डायरेक्शन मतलब किस साइड है वो, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस हटा देंगे, टोटल डिस्टेंस हमारी 90 आ जाएगी, ठीक। तो ये तो था जब हमने दोनों उत्तल लिए थे। अगर मान लो दोनों अवतल ले लिए हमने, कॉन्वेक्स इस तरीके से, कॉनकेव ले लिए, कॉन्वेक्स नहीं, क्या बोल रहा हूँ मैं, दूसरा क्या था हमारा, पहला कॉन्वेक्स था और दूसरा कॉनकेव, ठीक है। कॉनकेव यानी अवतल, हिंदी में बोलते हैं अवतल, ठीक है। कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस लेना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे तो इन्होंने एक ही बनाया है, ऐसे ही आपका यहाँ पे एक और होगा, ठीक है, दो लेने आपको एक साथ। अब यहाँ पे भी आपको पहले देखो यू तो आपको पता ही है माइनस पंद्रह देर का है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको पहले एफ निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पे एफ जो लेते हैं ना माइनस में लेते हैं दोनों का, कॉनकेव के लिए जो एफ होता है माइनस में होता है, तो इसलिए दोनों को माइनस में लिया। जब आप ये सॉल्व करोगे तो यहाँ पे एफ आ जाएगा आपका, ठीक है। जैसे ही एफ आएगा तो यहाँ से फिर से वी निकाल लोगे, इस वाले फॉर्मूले से वी निकाल लोगे, ठीक है। जैसे उस वाले क्वेश्चन में किया, वी जैसे ही आ जाएगा आपका, ये वी आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे जब डिस्टेंस निकालोगे ना तो डिस्टेंस के लिए फिर आपको v प्लस यू करना पड़ेगा, v प्लस यू, ठीक। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है, जब आपने कॉन्वेक्स लिया था तो ऑब्जेक्ट इधर होता है, इमेज इधर बनती है, तो इसलिए यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, u और यहाँ से यहाँ फिर यहाँ से v, इन दोनों को प्लस करना होता है, है ना, प्लस हो जाएंगे। मगर जब हम कॉन, कॉनकेव लेते हैं तो उसमें ना क्या होता है, इमेज इसी साइड बन जाती है। जैसे ये है, ये आपने ऑब्जेक्ट लिया, इमेज भी यहीं बन गई, इसी साइड बन जाती है। इसमें तो इधर बन रही थी, इसमें इधर ही बन रही। तो अगर यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी पंद्रह है और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी कितनी आ गई है, सिक्स पॉइंट फाइव आ गई, है ना, सिक्स पॉइंट एट वन लगभग। तो यहाँ पे इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, क्योंकि पंद्रह में से आपको क्या करना पड़ेगा, ये हटाना पड़ेगा, तभी तो ये, ये वाली डिस्टेंस बचेगी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस ये, ठीक है। तो इस वाले में इसलिए माइनस हो गया यहाँ पे, तो पंद्रह में से माइनस सिक्स पॉइंट एट करा तो देख लेना कितना लिखा हुआ है, ठीक है, तो उतना आपका आंसर आ जाएगा, एट पॉइंट कुछ चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है ये, ठीक है, मगर क्या है, इस आता है इसमें सिंपल ही क्वेश्चन है, मगर ये लेंथी इसलिए कर दिया मैंने आपको क्योंकि यहाँ से आपको दो तीन चीज़ समझ में आ जाएगा। क्या क्या, एक तो आपको कॉन कॉन्वेक्स लेंस के लिए आ जाएगा, अगर मान लो कॉनकेव आ गया तो वो भी आप कर लोगे, क्योंकि इसके अंदर कॉनके कॉन्वेक्स के लिए भी आ गया और कॉनकेव के लिए भी, दोनों क्वेश्चन हो गए इसके अंदर आपके, ठीक है। तो अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो यहाँ यानी यहाँ पे एक ही क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन हो जाएंगे और डिस्टेंस निकालना भी आ जाएगा और फोकल लेंथ भी निकालने के लिए आ जाएगा आपका, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन ये है कि पावर दे रखी है आपको माइनस टू पॉइंट फाइव ठीक है। और फाइंड दी फोकल लेंथ, आपको फोकल, फोकल लेंथ निकालनी है, तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन एफ, सिंपल सा, है ना। तो यहाँ से एफ निकाल लोगे आप, पी की वैल्यू रख दोगे यहाँ पे माइनस टू पॉइंट फाइव रख दिया, तो एफ यहाँ से कितना आया, minus zero point four metre. अब आपको नेचर ऑफ लेंस बताना है, ये लेंस जो है वो कैसा है, कॉनकेव है या कॉन्वेक्स, उत्तल है या अवतल, वो बताना है। तो यहाँ पे केवल आप माइनस का साइन जैसे देखोगे एफ, तो कौन सा होगा, कॉनकेव। अभी हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी करा था, कॉनकेव के लिए एफ की वैल्यू क्या होती है, माइनस में होती है आपकी, ठीक है। तो ये एक नंबर का क्वेश्चन आता है आपका। ऐसी आपको क्या दे रखा, दो लेंस है, एक कॉन्वेक्स है जिसका प्लस सिक्स है, एक कॉनकेव है जिसकी पावर माइनस फोर है, डायोप्टर है, ठीक है। और इन दोनों को कांटेक्ट पे रखा हुआ है, यानी इस तरीके से एक ऐसे और एक ऐसे, इन दोनों को चिपका के रखा हुआ है। तो इनकी इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालनी, यानी इनकी फोकल निकालनी है आपको, और नेचर भी बताना है, यानी क्या है नेचर कैसा होगा इसका, यानी काम कैसे करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पहले इन दोनों की पावर को ऐड कर देंगे, P equal to P one plus P two, तो सिक्स एक प्लस में एक माइनस में, तो टू आ जाएगा। यहाँ से एफ क्या होगा, वन अपॉन पी, तो यानी जीरो पॉइंट फाइव प्लस में आ रहा है, तो इसलिए कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम करेगा ये, ठीक है, यानी उत्तल लेंस की तरह काम करेगा। अगला जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा आपका एग्जाम में आता ही आता है, अगर मैं आपको बोलूँ तो आप सबसे पहले यही क्वेश्चन करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एक प्रिज्म एंगल है, ए की वैल्यू दे रखी है कितनी, सिक्सटी डिग्री। प्रिज्म एंगल को हम ए लेते हैं। मिनिमम डेविएशन जो दे रखा है लैम्डा एम, वो दे रखा है थर्टी डिग्री। आपको फाइंड फाइंड करना है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मटेरियल, यानी एन निकालना है। तो ये जो प्रिज्म वाला क्वेश्चन था उसके लिए ये फॉर्मूला है आपका। ये मैंने आपको बहुत बार पिछली बार जब मैंने चैप्टर रिवीजन कराया था ना, ये चैप्टर मेरा रिवीजन करा रखा है, वहाँ पे आप इस ये डेरिवेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला जहाँ से बनता है, ठीक है। तो ये भी करवाया, ये जाके देखना आप लोग, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में एन, एन के फॉर्मूले में यहाँ पे वैल्यू रख दोगे, ए की वैल्यू रख दोगे, लैम्डा, ये लैम्डा है आपका, ठीक है, थर्टी और ए बाई टू। यहाँ पे जैसी वैल्यू रखोगे, ए की वैल्यू सिक्सटी रख दी, लैम्डा एम की वैल्यू थर्टी और ए की वैल्यू नीचे सिक्सटी रख दी। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे कुछ ऐसा बनेगा, टू से नाइन्टी करोगे तो फोर्टी फाइव और नीचे थर्टी, इन दोनों की वैल्यू रखोगे साइन फोर्टी फाइव की, साइन थर्टी की, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो रूट टू बचेगा, रूट टू यानी वन पॉइंट फोर वन फोर, तो ये वैल्यू होती है इसकी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका सैम्पल पेपर में भी आया था, वहाँ पे भी करवाया था। रेशियो ऑफ इंटेंसिटी यानी तीव्रता ऑफ टू वेव, यानी दो तरंग है, ठीक है, दो तरंगें आपकी जिनकी इंटेंसिटी यानी तीव्रता का अनुपात दे रखा, रेशियो मतलब अनुपात, यानी I one upon I two दे रखा आपको, है ना, I one upon I two कितना, नाइन अपॉन सिक्सटीन, यानी I one की वैल्यू नाइन, आई टू की वैल्यू सिक्सटीन, ठीक है। इफ बोथ रे इंटरफेरेंस, यानी दोनों वे इंटरफेरेंस मतलब मिल जाती हैं, तो find the ratio of maximum and minimum intensity. अब आपको इनकी मैक्सिमम इंटेंसिटी है ना, और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो निकालना है, ठीक है, मैक्सिमम और मिनिमम, तो इन, इनका रेशियो निकालना है आपको, ठीक। तो पहले हम निकालते हैं, देखो एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आपको मैक्सिमम इंटेंसिटी निकालना है ना, मैक्सिमम, तो पहले हम मैक्सिमम इंटेंसिटी निकालते हैं। तो उसके लिए फॉर्मूला होता है A one plus A two का स्क्वायर, होल स्क्वायर मतलब, ठीक है। ए वन ए टू क्या है यहाँ पे, A one A, A one A two यहाँ पे क्या होता है इसमें, एम्पलीट्यूड होता है आपका, ठीक है। तो आयाम जिसको बोलते हैं, तो ए वन ए टू हमें निकालने पड़ेंगे तभी तो हम I max निकालेंगे। तो ए वन ए टू कैसे निकालोगे आप लोग? तो एक चीज़ याद रखना, आई और एम्पलीट्यूड में जो रिलेशन होता है ना, I equal to A square होता है, ठीक है। अब जब I one होगा तो ए वन का स्क्वायर कर देंगे, जब आई टू होगा तो ए टू का स्क्वायर कर देंगे, है ना। यहाँ पे स्मॉल ए ले लिखा मैंने, तो इसको भी स्मॉल ए लिख सकते हो आप लोग। तो I one जब होगा तो इसे ए वन का स्क्वायर लिख देंगे, जब आई टू होगा, दो वेव है ना हमारी, तो इसलिए I one I to लेंगे, तो इसका, तो इन दोनों का रेशियो ले लो यहाँ पे, है ना, डिवाइड ले लिया। तो इस पूरे की वैल्यू तो हमें क्वेश्चन में ही दे रखी है, कितनी, नाइन अपॉन सिक्सटीन दे रखी थी, नाइन अपॉन सिक्सटीन, तो ये रख दिया हमने, ठीक है। तो नाइन अपॉन सिक्सटीन रख दी, यहाँ से ए वन का स्क्वायर ए टू का स्क्वायर है, यहाँ से इन दोनों का स्क्वायर हटाएंगे तो इन, इसमें क्या लगा देंगे, रूट लगा देंगे, ठीक है। तो रूट जैसे लगाओगे तो नाइन का नाइन, नाइन, नाइन का स्क्वायर रूट कितना होता है, थ्री, है ना, और सिक्सटीन का कितना होता है, फोर। तो A one upon A two की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, थ्री बाई फोर, ठीक है। इतना हमने कर लिया। अब यहाँ से ए वन की वैल्यू निकाल ली, ठीक है। ए वन की वैल्यू कैसे निकालोगे, यहाँ पे ए वन की वैल्यू थ्री बाई फोर है हमारी, है ना, तो ए टू को उसके साथ ले लेते हैं यहाँ पे, इस तरीके से ए वन की वैल्यू आ जाएगी आपकी, ठीक। अब ये जो फॉर्मूला था हमारा मैक्सिमम वाला, मैक्सिमम के लिए जो कंडीशन होती है, यहाँ पे वैल्यू रख देंगे। तो ए वन की जगह रख दिया हमने three by four A two, और ए टू की जगह ए टू रहेगा, ठीक है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो थ्री की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो three A two plus four A two upon four. तो यहाँ पे जब सॉल्व करा तो ये आ गया seven A two upon four. Seven का स्क्वायर करोगे तो कितना होगा, forty nine A two square, नीचे सिक्सटीन, ठीक। ऐसी मिनिमम के लिए निकाल देंगे। मिनिमम के लिए होता है फॉर्मूला ये, इनके बीच में माइनस आ जाता है। तो ए वन की वैल्यू जो हमने ऊपर निक-, निकाली थी वही यहाँ पर रख देंगे, और ए टू की वैल्यू रख देंगे, ए टू को तो ए टू रखेंगे। यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे ना इसको, तो ये बनेगा आपका कितना, ए टू का स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन। क्या बनेगा, ए टू का स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन। अब उसने क्वेश्चन में बोला था जो मैक्सिमम और मिनिमम आएगा ना उसका रेशियो निकालना है आपको। रेशियो मतलब अनुपात, तो इनको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जो दोनों आंसर आए ना हमारे, उन दोनों को डिवाइड कर देंगे यहाँ पे। तो क्या ए टू से ए टू कट जाएगा, सिक्सटीन से सिक्सटीन कट जाएगा, ठीक है। और ये कितना बचा, एक मिनट है, क्या करा मैंने, ए टू से ए टू काटा, सिक्सटीन से सिक्सटीन काटा, तो कितना बचा, फोर्टी नाइन बचा केवल, तो इसलिए फोर्टी नाइन अपॉन वन आ गया आपका रेशियो, ठीक है, ये आपका फाइनल आंसर आ गया। तो इस तरीके से हमने ये क्वेश्चन किया और ये क्वेश्चन आपका एक दो बार आया भी है, इस बार सैंपल पेपर में भी दिया है क्वेश्चन, ठीक है। तो नेक्स्ट जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मैंने आपको कल भी बताया था कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो होता है ना, उसको, उसका एक्सप्लेनेशन किसके थ्रू, आइंस्टीन, यानी आइंस्टीन ने जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को समझाया था, ठीक है, तो उसके अंदर आपको कुछ पॉइंट लिखने हैं। तो ये क्वेश्चन भी आता है, तो यहाँ पे ये चार पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो इन चारों पॉइंटों को आप याद कर लेना, अगर आपको चाहिए होगा नोट्स तो ये स्क्रीनशॉट भी आप इसका ले सकते हो, ठीक है, ये नोट कर लेना आप लोग, ठीक है, यहाँ से इसको, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट है आइंस्टीन की इक्वेशन, ठीक है, इसलिए मैं आपको आप मैं इसलिए मैंने आपको ये दिखाया क्योंकि इस इक्वेशन पे numericals आ सकते हैं आपके, ठीक है। H nu equal to phi naught plus E K. अब यहाँ पे एच न्यू क्या होता है आपका, फोटोन की एनर्जी, ठीक है, फाई नॉट हो गया आपका, फाई नॉट की वैल्यू होती है एच, फाई नॉट जो होता है वो उसको एच न्यू म्यू नॉट लेते हैं हम, ठीक है, एच न्यू नॉट। और ई के क्या होता है आपका, काइनेटिक एनर्जी होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two M V square. और एच न्यू को हम एच सी अपॉन लैम्डा भी लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसको न्यू, यहाँ पे जो है ना एच न्यू नॉट, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एच सी लैम्डा नॉट भी लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसको याद कर सकते हो। तो मेन आपका फॉर्मूला जो है वो यही है, ठीक है, ये है, ठीक है। तो यहाँ पे फाई नॉट को हम ये भी लिख सकते हैं, बस आप इतना याद रखना है इसको, ठीक है। तो इसके ऊपर numerical आएगा आपका, जैसे ये वाला numerical है आपका। तो इस numerical में क्या है कि वर्क फंक्शन दे रखा आपको, किसके लिए, एल्यूमिनियम मेटल के लिए 4.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। वर्क फंक्शन किसको बोलते हैं, फाई नॉट को। तो फाई नॉट की वैल्यू दे रखी है आपको 4.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसको हमने जूल में कन्वर्ट कर लिया, 1.6 से इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर दी। और लैम्डा की वैल्यू दे रखी है आपको इतने नैनोमीटर, नैनोमीटर को मीटर में बदल लिया, ठीक है। आपको थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ निकालनी है, ठीक है। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ किसको बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं तरंग दैर्ध्य निकालना आपको, किसका, दहली तरंग दैर्ध्य, दहली तरंग दैर्ध्य है हिंदी में, ठीक है। और वर्क फंक्शन को क्या बोलते हैं, कार्यफलन, क्या बोलते हैं, कार्यफलन, ठीक। और एल्यूमिनियम धातु के लिए दे रखा आपको। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कैसे निकालोगे, देहली आवर्ती, तो उसके लिए आपको मैंने फॉर्मूला बताया, फाई नॉट को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, अभी ऊपर बताया था। और इस न्यू नॉट को हम कैसे लिख सकते, लिख सकते हैं, एस सी अपॉन लैम्डा, है ना।
एस मतलब सी अपॉन लैम्डा लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया इसको। बस यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर दो, यहाँ से आपको लैम्डा नॉट निकालना है। तो यहाँ पे फाइव नॉट की वैल्यू तो ये है ऊपर, ठीक है। एच की वैल्यू आपको पता है one point six into one point six three into ten की पावर माइनस थर्टी फोर होती है, ये आपको याद रखनी है, ठीक है। और सी की वैल्यू कितनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट। तो यहाँ से क्या करोगे, लैम्डा नॉट को उधर ले जा लो, है ना, फाइव नॉट को इसके नीचे ला के तो इन दोनों को डिवाइड कर दो, तो यहाँ से आपका लैम्डा नॉट आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से लैम्डा, तो इस तरीके से आपके लैम्डा नॉट की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सेकंड पार्ट में क्या बोला है उन्होंने, सेकंड पार्ट में पूछा है कि मैक्सिमम और minimum kinetic energy of electron, यानी जो इलेक्ट्रॉन किसी एल्यूमिनियम की धातु से निकलेंगे ना, मेटल से निकलेंगे जो इलेक्ट्रॉन, उनकी अधिकतम ऊर्जा कितनी होगी और न्यूनतम ऊर्जा कितनी होगी, मैक्सिमम और मिनिमम एनर्जी कितनी होगी। तो देखते हैं यहाँ पे पहले निकालते हैं काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी कैसे निकाल सकते हैं हम, यहाँ पे ये फॉर्मूला था आपका, ठीक है। यहाँ से ई के की वैल्यू यही हमारी काइनेटिक एनर्जी, ये निकाल लेंगे तो ये इधर जाएगा माइनस में चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम सब वैल्यू पुट कर देंगे। एच की वैल्यू आपको याद रखनी ये होती है, सी की वैल्यू आपको पता है ये होती है, लैम्डा नॉट, लैम्डा नॉट कितना लिखा हुआ है, टू इंटू टेन की power minus nine, minus seven, ठीक है। और फाइव नॉट, फाइव नॉट तो अभी आपको ऊपर क्वेश्चन में दिया था, ठीक है, एक मिनट देख लेते हैं। तो लैम्डा तो आपको ये दे रखा था, ठीक है, ये हमने वहाँ पे रख दिया, और फाइव नॉट आपको ये दे रखा है, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यू आप वहाँ पे रख दोगे। तो यहाँ पे क्या करा, उस लैम्डा की वैल्यू रख दी, ठीक है, एच की वैल्यू रख दी, सी की वैल्यू रख दी, और यहाँ पे जब हम इसको सॉल्व करेंगे ना, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही आया one six point, six point one eight. तो यहाँ पे हमने जो फाइव नॉट की वैल्यू रखी ना, वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाली ही रखी जो क्वेश्चन में दे रखी थी, यानी इसको जूल वाली वैल्यू नहीं रखी यहाँ पे हमने, ठीक है। तो इसको माइनस करोगे तो one point nine eight electron volt आ गया आपका, ठीक है। और मिनिमम काइनेटिक एनर्जी तो जीरो होगी उसकी, ये मैक्सिमम हो जाएगी और मिनिमम वाली जीरो हो जाएगी, ठीक है। अगला पार्ट जो है मैक्सिमम मिनिमम काइनेटिक एनर्जी हमने निकाल ली, मिनिमम तो जीरो रहेगी और मैक्सिमम हमने निकाल दिया, ठीक है। यहाँ पे जो है ना थर्ड पार्ट जो है हमारा stopping potential for stopping electron निकालना है हमें, ठीक है। अब स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल मतलब होता है, हिंदी में बोलते हैं इसको दहली आवर्ती, दहली आवर्ती, ठीक है। अब ये निकालना है कि इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए हमें कितना पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, वी हमें अप्लाई करना पड़ेगा, कितना वी हमें उसका देना पड़ेगा। तो इसको निकालोगे कैसे, उसके लिए एक फॉर्मूला होता है आपका तो जब भी हमें क्या करता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना होता है, निरोधी विभव, तो उसको हम काइनेटिक एनर्जी के इक्वल रखते हैं, यानी ये फॉर्मूला होता है इसका। तो यहाँ से वी निकाल लेंगे हम, ठीक है, वी नॉट लिखो, है ना, वी नॉट लिखो, तो यहाँ पे वी नॉट लिख देना है इसका, ठीक है, वी नॉट निकाला है। तो ई के equal to E V naught, ठीक। तो ई के की वैल्यू तो अभी निकाली हमने 1.98 ऊपर, है ना, वो रख देंगे। और ई, ई की वैल्यू क्या होती है, इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, one point six into ten के माइनस नाइनटीन, तो वो रख देंगे, है ना, ई इसके डिवाइड में आ जाएगा इधर ई के। तो जब हम इन, इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हमारा वी आ जाएगा 1.98, तो ये हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल आ गया, ठीक है। यानी इतना पोटेंशियल वोल्टेज देने पे वो इलेक्ट्रॉन रुक जाएँगे आपके। अगला क्वेश्चन जो पूछता है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, अगला part, if intensity of incident ray, यानी जो मान लो ये एल्यूमिनियम का कोई प्लेट रही होगी, अब इसमें डालने वाली हमने जो प्रकाश, जो भी हम लाइट डाल रहे हैं, अगर हमने उसकी इंटेंसिटी डबल कर दी, यानी तीव्रता डबल कर दी, तो उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। यानी जैसी हम इसमें प्रकाश डाल रहे हैं ना, ये प्रकाश की तीव्रता को हमने बढ़ा दिया, इंटेंसिटी को बढ़ा दिया, वो कर दिया डबल, तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे आपके इस एल्यूमिनियम की प्लेट से, उनकी काइनेटिक एनर्जी में क्या फ़र्क पड़ेगा, कि उनकी गति ऊर्जा में क्या फ़र्क पड़ेगा, वो हमें बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा होगा तो आप इसको ईजिली बता दोगे इसका आंसर, ठीक। तो यहाँ पे क्या लिखा, देखो यहाँ पे नोट्स में लिखा हुआ है कि kinetic energy does not depend on intensity of light, यानी इंटेंसिटी ऑफ लाइट पे डिपेंड ही नहीं करता, यानी इलेक्ट्रॉन की जो काइनेटिक एनर्जी यानी गति ऊर्जा है वो इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करता आपका, ठीक है। तो आप चाहे उसको डबल करो, ट्रिपल करो, है ना, कितने भी डबल कर दो, उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। यानी जितनी की स्पीड से वो चल रहे थे, निकल रहे थे, है ना, निकलने के बाद वो एल्यूमिनियम की धातु से निकलने के बाद चल रहे थे, उतनी की स्पीड से वो चलेंगे, ठीक है। जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है, आवृत्ति पे, ठीक है। अगर आप आवृत्ति को बढ़ाओगे तो तब उनकी गति ऊर्जा बढ़ेगी, इंटेंसिटी भी यानी तीव्रता पे निर्भर नहीं करते। तो ये आपको एक नंबर में भी ये क्वेश्चन आता है आपका, एक नंबर वाला क्वेश्चन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन ही मैंने क्यों करवाया, क्योंकि इसमें चार पार्ट थे और चारों पार्ट, चा, अगर आपने चार पार्ट कर दिया तो आपका मतलब आधे से ज़्यादा टॉपिक इसके अंदर कवर हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो अगर आपने चार पार्ट कर लिए इसके, तो मतलब आपका जो आइंस्टीन से इक्वेशन, आइंस्टीन की इक्वेशन से जो numerical बन रहे थे ना, वो सब सब numerical हो जाएँगे, ठीक है। अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका डी ब्रॉगली इक्वेशंस, ठीक है। तो डी ब्रॉगली इक्वेशन क्या है, डी ब्रॉगली ने क्या बताया था कि जो मैटर होता है, है ना, वो डुअल नेचर शो करता है, यानी पार्टिकल नेचर और वेव नेचर, ठीक है। तो दोनों नेचर यानी कण की तरह भी व्यवहार करता है और तरंग की तरह भी, ठीक है, पार्टिकल की तरह भी और किसकी तरह, वेव यानी तरंग की तरह भी होता है, ठीक है। तो उसने ये फॉर्मूला दिया था lambda equal to H upon P, lambda equal to H P को हम एम वी भी रख सकते हैं, तो ये फॉर्मूला भी, इस पे भी numerical कर लेना आप लोग ज़रूर एक, ठीक है। अभी मैं चेक कर लेता हूँ, अगर मैंने इसमें करवाया है तो करवा दूंगा, ठीक है, वरना आपको इस फॉर्मूले पे numerical ज़रूर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर ये आएगा तो इसमें numerical ही आएगा आपका डी ब्रॉगली में, ठीक है। एक ये फॉर्मूला याद रखना, मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी में क्या रिलेशन होता है, तो ये आप फॉर्मूला याद कर लेना इसको, ठीक है। ये काइनेटिक एनर्जी होगी और ये मोमेंटम यानी पी, काइनेटिक एनर्जी मतलब गति ऊर्जा, ठीक है, और मोमेंटम यानी क्या, संवेग। इन दोनों में जो रिलेशन होता है, क्या संबंध होता है, वो आपको यहाँ पे इस फॉर्मूले को याद कर लेना, केवल फॉर्मूला याद कर लेना, ठीक है। तो इसी, इसी के जैसे यहाँ पे क्या करना है, इसी को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अब ये कैसा आया, अभी हमने ऊपर पढ़ा था P equal to H upon, sorry, जो मैंने आपको डी ब्रॉगली वाला बताया था, है ना, एक मिनट दिखा देता हूँ आपको। ये यहाँ पे क्या लिखा था, lambda equal to H upon P, ठीक है, या lambda equal to H upon M V. तो यही यहाँ पे हमने यूज़ कर रखा है। हमने क्या करा यहाँ पे, ये आपका फॉर्मूला था, है ना, ये, तो यहाँ से P की वैल्यू निकाल ली, तो P की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से, ये दोनों जो है इसके साथ चल जाएंगे के ई के साथ, तो ये निकालना है यहाँ पे पी स्क्वायर, पी स्क्वायर से स्क्वायर हटाएंगे तो ये रूट में चला जाएगा, ठीक है, रूट में जैसे जाएगा तो यहाँ पे P की जगह, तो लैम्डा इक्वल टू क्या था आपका एच अपॉन पी, है ना, तो P की जगह रख दे। तो ये फॉर्मूला भी आप याद कर लेना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लैम्डा निकालने के लिए आता है इसमें। M और K दे देगा आपको और H दे देगा, बोलेगा लैम्डा निकालो यहाँ से वेवलेंथ, तो इस पर भी आपका numerical बनेगा आपका, ठीक है। तो ये सिंपल है, और एक ये दोनों फॉर्मूले याद कर लेना इसको, ठीक है। और एक फॉर्मूला ये भी याद रख लेना, है ना, यहाँ पे थ्री एम के टी आएगा, थ्री एम के टी, के मतलब बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, ठीक है, जिसकी वैल्यू ये होती है, T means temperature, M means द्रव्यमान, ठीक है, मास। तो ये फॉर्मूला भी आता है लैम्डा निकालने के लिए। तो तीन फॉर्मूला हो गए आपके ये, ठीक है, एक ये फॉर्मूला हो गया, एक ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है, और एक फॉर्मूला ये हो गया, ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी का है। तो तीन फॉर्मूले, लैम्डा के दो फॉर्मूले हो गए और एक उसका, ठीक है, ये फॉर्मूले आपको याद रखना है, numericals आएंगे। और एक फॉर्मूला इसका भी याद रखना है, expression for de Broglie wavelength associated with accelerated electron, यानी जो त्वरित इलेक्ट्रॉन होते हैं ना आपका, हिंदी में बोलेंगे त्वरित, ठीक है, जो त्वरित इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके द्वारा जो वेवलेंथ जनरेट होती है उसके लिए फॉर्मूला, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, ये ये आपको एक नंबर में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये होता है twelve point two seven, twelve point two seven upon root V angstrom, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर एक numerical भी आपको बता देता हूँ किस तरीके से आएगा ये, ठीक है। इस तरीके से क्या है कि एक डी ब्रॉगली वेवलेंथ है, है ना, find the de Broglie wavelength आपको निकालनी है, यानी तरंग दैर्ध्य निकालना है। एक इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट हो रहा है, यानी त्वरित है कितने, वन किलो वोल्ट से, तो वन किलो वोल्ट मतलब हज़ार वोल्ट, तो वी की जगह आप हज़ार रख दोगे, ठीक है, और इसको सॉल्व करोगे तो लैम्डा आ जाएगा आपका इस तरीके से, ठीक है। बाकी आप सॉल्व कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया कैसा करना है। हाँ, तो ये डी ब्रॉगली वेवलेंथ पे एक numerical है आपका जो मैंने आपको बताया था, है ना। तो ये numerical है कि एक 50 ग्राम की कोई बुलेट है, है ना, कोई गोली है 50 ग्राम की है, ठीक है। तो एम जो देर का 50 ग्राम देर का, तो इसको केजी में चेंज करोगे तो 50 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। उसकी जो स्पीड है 500 मीटर पर सेकेंड है, तो वी दे रखा है आपको। फाइंड दी वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य निकालनी है आपको, प्रोड्यूसिंग बाय इट, यानी जब ये गोली चलती है ना तो ये कितने तरंग की वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य उत्पन्न करेगी वो आपको निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालोगे, आपको पता है लैम्डा का फॉर्मूला होता है एच अपॉन पी, और पी को क्या लिख सकते हैं हम, एम इंटू वी, ठीक है। अब एम इंटू वी जब आप लिखोगे तो एम तो आपको दे रखा है और वी भी दे रखा है और एच की वैल्यू आपको पता होती है इतनी होती है, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इतना इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इतना ही आपको इसमें करना है, ये आंसर आ गया, ठीक है। बाकी जो ऊपर है वो सब गलत, ये मत कर देना इसको, ठीक है, ये गलत है आपका यहाँ पे जो ये है ना पूरा, ये पूरा गलत है, ठीक है। ये इसका राइट आंसर होगा आपका यहाँ तक। बाकी एक क्वेश्चन आपको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, ठीक है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के ऊपर भी करना है। यहाँ पे जैसे वेवलेंथ के लिए ये वेवलेंथ का फॉर्मूला होता है इसका one upon lambda equal to R H upon R H bracket में one upon N F, N F मतलब फाइनल, और one upon N I, N I मतलब इनिशियल, ठीक है। अभी मैं समझा दूँ, समझा दूँगा आपको एन एफ और एन आई का मतलब क्या है। अब यहाँ पे आर एच की वैल्यू जो है वो ये रखनी है आपको, ठीक है, one, one point zero nine seven into ten की पावर सेवन मीटर इनवर्स, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ऐसे अगर वेव नंबर निकालने के लिए बोलेगा तो वन अपॉन लैम्डा को क्या लिख देते हैं हम, न्यू बार लिख देते हैं ऐसे, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। तो अगर वेवलेंथ निकालने के लिए बोलेगा तो ये, वेव नंबर निकालने के लिए बोलेगा ये। अब हम यहाँ पे तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि एन एफ कैसे लिखोगे और एन आई कैसे आप डिसाइड करोगे, ठीक है। या एन टू और एन वन, एन फाइनल मतलब एन टू, एन आई को एन वन, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। एन टू और एन, एन वन भी लिख सकते हैं और एन फाइनल और एन आई भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो आपको, आपका कोई एटम होता है ना, तो एटम के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के चारों ओर यानी नाभिक होता है, नाभिक के चारों ओर क्या होती है, ऑर्बिट होती है इस तरीके से, ठीक। अगर मान लो किसी जहाँ पे क्या है कि मान लो ये इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी से कोई इलेक्ट्रॉन पहली वाली कक्षा में आ रहा है, है ना, या उससे पहले इसको ले ले पांचवी, पांचवी से पहले पे आ रहा है, फिर चौथे से पहले पे आ रहा है, है ना, फिर तीसरे से पहले पे आ रहा है, फिर दूसरे से पहले पे आ रहा है, इस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पे जिस पे आ रहे हैं, जैसे पहले पे आ रहे हैं ना सबके सब, तो ये हमारा एन एफ हो जाएगा फाइनल, एन एफ की वैल्यू हो जाएगी वन। और किससे आ रहे हैं, पांचवें से आ रहे हैं तो पाँच हो जाएगा, चार से आ रहे हैं तो चार हो जाएगा, तीन से आ रहे हैं तो एन आई की वैल्यू तीन हो जाएगी। तो जिससे भी आ रहा है तो वो एन आई की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, इसके ऊपर आप क्वेश्चन अब आराम से कर सकते हो। जैसे आपको एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, है ना, ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि एक हाइड्रोजन एटम है जिसमें इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहा है, चौथे से दूसरे पर आ रहा है, चौथे से, तीसरे से दूसरे पर आ रहा है, है ना। तो तीसरे से दूसरे पर आ रहा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा दूसरे पर आ रहा है तो यानी फाइनल कितना हो गया हमारा टू, और एन आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री, है ना, तीसरे से दूसरे पर आ रहा है तो एन आई की वैल्यू थ्री और एन एफ की वैल्यू टू, इस यहाँ पर गलत लिखा होता है, ठीक है, इसलिए मैंने काट दिया। तो एन एफ की वैल्यू टू और एन आई की वैल्यू थ्री, तो ये आपको लिखना है। तो यहाँ पे देखो एन एफ की वैल्यू रखी टू, एन आई की वैल्यू रखी थ्री, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे, बाकी आर एच की वैल्यू तो आपको पता ही है, ये रखनी है, याद कर लेना, ठीक है। तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी आपकी ये। तो सिंपल क्वेश्चन होता है इसका, तीन ही चीज़ रखनी होती है आपको, ठीक है, और लैम्डा निकल जाएगा। अगली चीज़ पूछा है उसने इसी क्वेश्चन में कि this photon, this photon is of which series, यानी ये जो फोटोन जनरेट हो रहा, जो फोटोन है वो किस सीरीज पे लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो लैम्डा है ना उससे हमें पता लगेगा कि फोटोन किस सीरीज से लाई कर रहा है। तो देखो आपका कहाँ है, मैंने क्या बताया था, एन एफ की वैल्यू थी टू और एन आई की वैल्यू थ्री, है ना, यानी तीसरे से दूसरे में आ रहा है। तो जब भी ऐसा होता है तो ये आपको याद रखना है, देखो लाइमन सीरीज में जो एन एफ की वैल्यू होती है वन होती है, यानी एन एफ की वैल्यू वन है। अब यहाँ से या तो दूसरे दूसरे से वन में आएगा या तीसरे से वन में आएगा या चौथे से वन में आएँगे, ठीक है। तो एन आई की वैल्यू टू थ्री फोर हो जाती है। तो ये तो है नहीं हमारा, हमारा किसमें आ रहा है टू पे, तो एन एफ की वैल्यू हमारी कितनी है टू, और कहाँ से आ रहा है एन आई थ्री से आ रहा है, थ्री से भी आ सकता है इसमें, फोर से भी आ सकता है, फाइव से भी आ सकता है, तो हमारा थ्री से आ रहा है। तो कौन सी सीरीज है ये, बाल्मर सीरीज के अंदर आएगा। कौन सी, बाल्मर। अगर पहले पे आ रहे हैं तो लेमन सीरीज, दूसरे पे आ रहे हैं तो बाल्मर, तीसरे पे आ रहे हैं तो पॉशन, ठीक है। और फिर आता है ब्रैकेट पी पीफंड, ठीक है। बाकी इनके रीज़न भी दे रखे हैं किस किस रीजन में। पहले वाले लेमन सीरीज के लिए अल्ट्रावायलेट होता है, बाल्मर वाले के लिए विजिबल यानी जो लाइट हमें दिखाई देती है ना सारे कलर, पॉशन वाले में इंफ्रारेड, ब्रैकेट वाले में भी इंफ्रारेड आता है, ठीक है, और इसमें भी इंफ्रारेड रीजन, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका रीजन भी बता सकते हो। एक लास्ट क्वेश्चन जो आपका आता है इसमें, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें जो आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक हाइड्रोजन एटम है उसका मास दे रखा है इतना, ठीक है, इतने A M U, mass of proton यानी हाइड्रोजन एटम के अंदर जितने प्रोटॉन होंगे उनका मास इतना दे रखा है। मास ऑफ न्यूट्रॉन, जितने भी उसके अंदर न्यूट्रॉन होंगे उनका मास दे रखा है। आपको बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालनी है, ठीक है। तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालने के लिए पहले हमें डेल्टा एम निकालना पड़ता है, द्रव्यमान क्षति, मास डिफेक्ट निकालना पड़ता है। तो ये कैसे निकालते हैं हम लोग, तो इसके लिए ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में होता है एक जेड, जेड कितना होगा, देखो वन एच टू है ना ये हाइड्रोजन एटम, तो यहाँ पे ये जेड होता है आपका, तो जेड की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, जेड की वैल्यू है वन, ठीक है, तो जेड की जगह वन रखोगे। मास ऑफ प्रोटॉन दे रखा है आपको कितना, वन पॉइंट ये वाला, ये एम पी की वैल्यू रख दोगे यहाँ पे, ठीक है, प्लस फिर यहाँ पे आता है ए माइनस जेड, तो ए क्या होता है आपका, ये ए होता है, है ना, ए की वैल्यू कितनी है टू, तो ए माइनस जेड यानी टू में से वन माइनस करोगे, ठीक। और एम एन न्यूट्रॉन का मास कितना देर का है ये, वो रख दोगे यहाँ पे, माइनस एम एन न्यूक्लियस का मास, है ना, जो एटम का मास होता है मतलब न्यूक्लियस का मान, तो मास तो वो कितना देर का है टू पॉइंट ये, है ना। अब ऐसा मतलब ये तो हाइड्रोजन का मास है, जो हाइड्रोजन का मास होता है वही न्यूक्लियस का मास, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर ही प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं आपके, ठीक है। तो एम एन की वैल्यू यही रहेगी आपकी, जो उसका एटम, एटम का मास दे रखा है, ठीक है। ये फिर यहाँ पे आप सॉल्व करोगे तो यहाँ से पूरा जब ये सॉल्व करोगे तो यहाँ से डेल्टा एम आएगा आपका, ठीक है, कि क्या आएगा, डेल्टा एम की वैल्यू आ जाएगी। डेल्टा एम आया हमारा इतना जब आपने इसको सॉल्व किया। अब आपको बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन निकालनी थी, है ना। बाइंडिंग एनर्जी को क्या बोलते हैं हिंदी में, आ, हाँ तो बाइंडिंग एनर्जी को बंधन बंधन ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है। तो प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा आपको निकालनी है, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, जो डेल्टा एम होता है, है ना, जो अभी हमारा आया, उसको ए से डिवाइड करना है और नाइन थ्री वन की मल्टीप्लाई कर देनी है, ठीक है। तो ये होता है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, यानी बंधन ऊर्जा, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा। तो डेल्टा एम ये हो गया, ए की वैल्यू कितनी थी, हाइड्रोजन था ना आपका ये, तो ये आपका ए होता है, तो ये ए की वैल्यू टू है, तो यहाँ नीचे टू रख दोगे और नाइन थ्री वन से इसकी मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। तो वही हमने करा, डेल्टा एम की वैल्यू रखी नाइन थ्री वन और अपॉन में टू, तो टू से इसे काटा, जो सॉल्व करके आया वो इतना आया आपका, तो यही इसका आंसर होगा, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन था आपका, ये आपके लिए एग्जाम्पल है, ठीक है, ये आप खुद से कर सकते हो इसका। तो यहाँ पे इसका सॉल्यूशन भी दे रखा है, ठीक है। पहले डेल्टा एम निकाला और उसके बाद उसकी एनर्जी भी निकाल ली, ठीक है, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन। तो यहाँ पे आपके कंप्लीट क्वेश्चन हो गए सेकंड बुक के, ठीक है। तो सेकंड बुक के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बता दिए, इसमें थोड़ा बहुत इनका सॉल्यूशन भी बता दिया, कैसे कैसे करना है, कैसे कैसे आपको वैल्यू पुट करनी है। मेन आपको है कि वैल्यू कैसे पुट करनी है और क्या क्या वैल्यू, मतलब किसकी वैल्यू, जैसे कैसे वैल्यू पुट करनी है आपको, वो आपको इसमें मेनली समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो प्रेजेंटेशन करने का थोड़ा तरीका थोड़ा अच्छा नहीं है मेरा, ठीक है, मगर आपको बेसिक ये पता होना चाहिए कि करना क्या है, ठीक है। तो वो आपको मैं समझा देता हूँ कि क्वेश्चन कैसा करना, कैसे क्वेश्चन आपके आएंगे और कैसे किस तरीके से आपको उसमें वैल्यू पुट करनी है, ठीक है, किस तरह के कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है वो मैंने इसके अंदर बता दिया, ठीक है। टॉपिक भी एक दो बता दिए थे, ठीक है, जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, आइंस्टीन की इक्वेशन और डी ब्रोगली वाला वो आपको पढ़ना है, ठीक है। आप क्या है, आपको देखो कोशिश करनी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ के जाएं, ठीक। ऐसे नहीं कि आप एक दो टॉपिक पढ़ के जा रहे हो तो उससे आपका ही नुकसान है, क्योंकि मौका एक ही बार मिलेगा आपको और उस मौके को आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। अगर आपने मान लो घर से कम क्वेश्चन पढ़ के चले गए और वहाँ मान लो क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन कैसा भी आ सकता है, पेपर कैसा भी आ सकता है, किसी को पता नहीं, टफ भी आ सकता है, सिंपल भी आ सकता है, ठीक है। तो अगर टफ मान लो सिंपल आ गया तब तो सही है, मगर टफ आ गया तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है, ठीक है। फिर आपको बाद में पछताने का, पछताने के अलावा और कुछ नहीं होगा। तो इसलिए मौका यही है अभी इस, अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया, ठीक है, टाइम भी आपको ठीक ठाक मिला हुआ है इसमें, तो अच्छे से पढ़ के जाइए, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पढ़िए, है ना। पहले अगर आपको इंपॉर्टेंट चाहिए तो इंपॉर्टेंट पढ़िए, उसके बाद टाइम मिलता है तो एक्स्ट्रा भी पढ़िए, केवल इंपॉर्टेंट के भरोसे मत जाना, ठीक है, क्योंकि पेपर किसी भी तरीके से आ सकता है, तो ये ध्यान रखना। तो थैंक यू।